यहां पर टैटू बनाया ना भोले नात का उन्हें खुलके बोले कि मजजिद के अंदर भोले नात के अशेश मिले हैं अटाओ मजजिद बनाओ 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 तो उस राम के लिए क्या कर रहे हो कि आज हम सरयाम कहते हैं जहां जैसा था सोई किस्मत जाग रही है भारत सक्त सनातन की मस्जिद से शिवलिंग बोल रहे हैं अपनी बात पुरातन की इतिहास और अंजेबों का हर पन्ना खोल दिखाएंगे जहां हमारे शिव निकले मंदिर हम कहते हैं कि आज अज आयुद्या में राम मंदिर उनी के बगल में मजजिद भी बहुत बढ़ी हमें बदाई दे रहे हम भी उस दिन बदाई देंगे जिस दिन मस्जिद देंगे हम कब कह रहें कि अल्ला तुम्हारा बटा हुआ है कि यहां हमारा रहा है ऐसा कौई चीज़ बटे था मेरा ये कहना ऑगर आप पत्रकार्ता करें वो और किसी आपके पठरकार भाई को को शीम सकूसरे और में बहूले कापसा बालने करें आब वैसे ही आप अगर सलीम जी की बात करते हो तो पटयाला में कोई पंडी जी है उन्होंने का यह तो हिंदू ही थे तो अब हिंदू है तो फिर अब उनकी दुबात ही कि तो मुसल्मान रही नहीं जो सच्छा ही पता लगे ही मैं पहले हम कहते ते हमला हम आएंगे मंदर बनाएंगे अब हम कहते हो ow हमाईें वहां से मत्रा है क्रिश्न भी तईयार है आप देखिए तस्वीर में कह रहे आज के यूग में कहने हैं अपनी माँ को कह रहे हैं कि राम जी ने बना लिया मेरा दुमन मादस माखन तो खाली है जितना खाना को कि मैं यहां से खड़ाओ लेकर गया था चांडी की चंडी और मैंने चौदा तारीख को चपल पहनी बन करती थी जबसे मेरे हाथ में उपका घड़ा हुआ और मैंने पूरे शहर का उसको लगबक पर्ष्ण करवाया कि मैं अकेला नहीं जा रहा हूं मैं पुरे शहर को पने सा तो मेरे हाथ में वो खड़ा हुथे और तुबी वेरी फ्रेंग मुझे ठंड नहीं लगना जब तक मैं वो खड़ा हुआ हाथ में लेकर चला माननी चंपत्राइजी मुझे मामिले महासचीव जिन्हों में पुरे मंदर की ट्रस्थ हुए मैंने उनसे अनुभब शेयर किया कि मैं चाहता हूं इसको भी उसी खजाने में ग्रहन किया जाए तो उन्होंने वो सहर्ष ग्रहन किया आप यखीन मानएगा जैसे उन्होंने खड़ा हुए मुझे ठंड लगने लगते मुझे महसूस होने लगया कि मेरे पाउं में मेरे पास जूता नहीं और चार दिन तक मैं में ठंड में ढड़ा यह रहा था लेकिन मुझे महसूस ही नहीं होना था कि मिए पाउँ में मेंडूता है कि कि यह शक्क्ति यह राम की जन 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 के रामाएं मर्यादा प्रशोकत Tang श्रीव्म और सदों हMore कि यह सब पहरत कि कि मेरे साथ लोग फोटोस वगरा किच पारे वो मुझे नहीं जानते तो नो मुझे पूछा माराश्ट की कि ते बुछ आप कौन है यह लोग इनी फोटो किच नहें आप अपना परीचे मैं एक चोटा से बजन गाया था जो रहाम को लाए है हम उनी को लाए और यह सब अरे कि आपने वो बजन गाया था तो वो खड़ होगे एक फोटो भी रूनों ने देगी तो मैंनों से पूचा भाइसाब अगर आप दुरा ना माने तो मैं जानना चालगा कि आपकी क्या सेटिंग थी जो आप यह बहुते है आपको इंविटेशन आया है आपकी कोई सेटिंग यह ने किसी को कुछ कहा कि मुझे बुलाओ या ना बुला साथ कैसी बाते करते हैं मेरे पता जी जब गोली चली थी यहां बान्वे में यहां के SP थे और जब उनको दुबारा गोली चलाने के लिए कहा तो उन्हें का मैं अपनी नोक्री चोड़ दूँआ लेकिन कार सेखो पर गोली चलाओ उसके बाद वो सांसद बने सांसद रहे मुझे इसलिए नहीं बुलाया गया कि वो सांसद थे मुझे इसलिए बुलाया गया कि अब तो वो है लेकिन वो शक्स्ता जिसने राम सेखो पर गोली नहीं चलाई अयुद्धा के राजा भारत है आपका महलों में आओ स्वागत है आपका जो भूल हुई हमसे हमें माप जरा कर दो महलों में राजारा तुम पाओ जरा धर दो अयुद्धा के राजा बड़े सुभागे शाली है जिनको वो दर्शी देखने को 22 जनरूरी का दिन भारती धरम की बात करें या भारती राजनीती की बात करें या भारत की बात करें बहुत एतिहासिक दिन हो गया है आखिर रामलला की प्रान प्रथिश्टा होई अयोध्या में जो मनिर राम का जो बन रहा है प्रान प्रथिश्टा होई रामलला विराजमान हुए वियाईपी लोगों को नियोता दिया गया भारत के कुछ चुनिंदा कुछ वो लोग थे जो उस समय वहाँ मौझूद रहे उन में से एक नाम है कनहिया मित्तल जी हां जिनके भजन भारत में नहीं पुरी दुनिया में गुंजे और खासकर जो उनका लाइन थी के जो राम को लाएं हैं हम उनको लाएंगे अयुद्या में क्या उनका अनुभव रहा अब क्या उनका आगे कोई भजन आयुद्ध्या के बाद क्या मतुरा की बार है तमाम सवालों के जवाब आज उन से लेंगे हमारे साथ मौजूद है कर नहीं हम इतर बहुत वह स्वागे तक निया नमस्कार जैसिया राम आपका मुझे याद है दो साल पहले जो मिले थे और उस टेम आपने जो भजन गाया और वो सवाल तो खेर आपके साथ हमेशा रही हैं लेकिन इस बार आप बताईए कि जब आयोध्या आप गए वो जो कार्ड हाथ में था और वो चुनिंदा लोग क सबसे पहले तो मैं इस बात का खंडन कर दूं कि पुरे विश्व के अंदर एक बात चल रही कि वी आईपी लोगों को बुलाया गया जिन लोगों की कुछ लोग थे उसमें वी आईपी मैं मानता हूं लेकिन उसमें नब्बे परसेंट वो लोग थे जिन्होंने राम बंद कितने सालों से लोगों को राम के लिए जाव्रों कर रहे हैं कि राम मंदिर बनना चेंगे तो अगर हम किसी चीज के बात करने क चिए अगर हमें आरा है तो हमें एक तरह से curs ngadgarchyं कमanted बाता दूब दूसरी चीज कि इतने वर्षों के बाद हमारे रामलला महलों में आये वहाँ कोई ऐसा व्यक्ति, कोई पत्थर, कोई जानवर, कोई ऐसा नहीं होगा जिसका मन ना भरिया हो, जब पहला दर्शन परदा आठा और रामलला के हमें हुए, मानुद्धर्ति थमसी गई एक काला नहीं समलता था हमसे बागे भी हरी, हमें एक काला और मिल गया हमारे विद्ध्यावा ले रामजी, और ये भाव है, पांच साल के रामलला आये है चार फूरतीन इंच की मूर्थी है, और क्या सौंदर है उस रूप का इवन की जिनोंने मूर्थी बनाई है, अर्जुन, जिनोंने मूर्थी बनाई है, करनाटक के हैं, उन्होंने खुद कहा कि मैंने जो मूर्थी बनाई वो तो ये रही नहीं, मैंने तो मूर्थी बनाई थी, अब तो ये हस्ती भी है, बोलती भी है, बनने के बाद, लगने के वाला वो शब्द था और वो प्रदानमंत्री जिनको तीन दिन के लिए उपवास के लिए कहा गया और जब उन्होंने संत से कहा कि मुझे आप चर्णामरित अपने हाथ से मेरे मुख में दे दीजिए माननों उनकी माताश्री हीरा बेन उनसंत में आगई और वातसल्य अनको जल दीआ गया गया ग्यारा दिन बाद उन्हों ने चर्णामरित ग्रहन की और चर्णामरित जो देना धा दही और शहिद का उसकी जगह उन्होंने कहा कि जो राम जी चटरस के मुझे भो दिया पूरी सर्यूजी बहाद होगे क्या मुझे याद है और कोई ऐसा शक्स नहीं रो रहा था और रितामब्रा जी यह यह लोग वो हैं जिनों लिए इतनी उन्होंने पीड़नाए सही जेल भी गए लाठी भी खाई उन लोगों के लिए तो आप इसमझे की पुनर जनम हो गया है सनातन का पुनर जनम हो गया है 22 जनवरी का दिन समारों खतम हुआ रामलला विराजमन हो गये एक एक आदमी महां आम था चलिए व्याइपी नहीं कहते हैं लेकिन एक आदमी महां आम हो गया रामलला के सामने कितनी देर आप घूमे देखा आपने और अश्रुधारा तो अभी मुझे भगवान से जुड़कर कुछ देर बैठना होगा उठना होगा दिन में भी तो मैं 22 जनवरी का वो समयात कर लो तो मैं उसे समय भगवान से जुड़ जाओगा एक योग साधना करके आए हम 22 जनवरी का दिन कि जिससे एक दीप जला है हमारे अंदर बाहर का द लगाओ कि मुझे शेयर करना चाहिए आप अपने परिवार में शेयर किया हो कोई ऐसा अच्छा अनुभाव कुछ खास अलग से चीज़ आपको लगवाया कि मैं अकेला नहीं जा रहा हूं मैं पुरे शेहर को अपने साथ लेके जा तो 14 तारिक से लेके 22 तक मैंने चपल न एसी चल रहा था अठारा तारीक को मैं जब वह अध्या जी पहुंचा तो मेरे हाथ में खड़ा हूं थे और टुबी वेरी फ्रेंक मुझे ठंड नहीं लग लग लिए जब तक मैं वह खड़ा हूं हाथ में लेकर चल रहा था माननी चंपत्राएजी मुझे मामिले चिव जी जिन्होंने पूरे मुंदर कि त्रस्ट मैंने उनसे अनुभवद शेर किया कि मैंने ऐसे-एसे किया और यह खड़ाओ लेकर आए हूं मैं चाहता हूं इसको भी उसी खजाने में ग्रहन किया तो उन्होंने वह सहर्ष ग्रहन किया आप यगीन मानिएगा जैसे उन मुझे ही महसूस ही नहीं होना था कि मेरे पाउं में जूता है कि नहीं यह एक्सपीरियंस आध्यात्मे ही हो सकता है यह शक्ति है राम की जन जन के राम आए हैं मर्यादा पुरशुत्तम श्री राम आए हैं यह किसी हिंदू के राम तो नहीं आएं साहब यह भारत के राम युद्या के राजा भारत है आपका महलों में आओ स्वागत है आपका जो भूल हुई हमसे हमें माफ जरा कर दो महलों में राजा राम तुम पाओं जरा धर दो अयुद्या के राजा बड़े सुभा के शाली हैं जिनको वो दर्श देखने को कि अब राम लला से आगए हैं अब आपका दो भजन में मैं आपकी आखें बिल्कुल देख रहा हूं भर जाती है नैच्छुली उस इनसान की अब आगे किए पहनी एक मत्रा की बात होने लगई यह का झा माकन के लिए पनी मां को कह रहे हैं आज के युग में कि नहीं अया को को 일이 मेरा विए ये जितना te have ौई तो क्यों ने का के राम जी के तो हम फोट में देलिए ठेभा थे तब सावल रग़े क्यों लेकर क्योंकि शाम वरन क्यों काला रंग क्यों उसको लेकर चुछ वो पैदा हुए नहीं नहीं जब देखा जब मतने राम जी को देखा तो सामला देखा तो यह उन आप जी आर आपकी जब बातु हो आप खुले आप जिस तरह से भगवे कि आपने बात की या आपके कही बार विवाद भी आते हैं चाहे वो मास्टर सलीम को लेकर हो तमाम हो क्या अक नहीं हमितलब राम आगे हैं और राम सब के हैं मैंने सलीम से बात किया राम सब के हैं मैं कट्टर सनादनी भजन का आया उन्होंने मैं भी यह कहता हूं राम सब के हैं अब ग्यान वापी का फैसला आ रहा है आप द नहीं है कि आप नहीं गा सकते या मैं जा सकता हूँ हमारा नहीं कहना यह कि अगर आप राम के नाम से पैसा ले रहे हैं नाम ले रहे हैं इज़त ले रहे हैं शौरत ले रहे हैं तो उस राम के लिए क्या कर रहे हो आज हम सरयाम कहते हैं जहां जैसा था सोई किस्मत जाग रही है भारत सक्त सनातन की मस्जिद से शिवलिंग बोल रहे हैं अपनी बात पुरातन की इतिहास औरंग तो भगवे का साथ भी तो दो हम कहते हैं कि आज आयुद्या में राम मंदिर उन्हीं के बगल में मस्जिद भी बनने वाली बहुत बड़ी हमें बधाई दें हम भी उस दिन बधाई देंगे जिस दिन मस्जिद बनें हम कब कह रहें कि अल्ला तुम्हारा बटा हुआ है यह हम कि अगरे बोश्चाए और तो पत्रकार भाई कोया तकलीव है तो आप रहे करो और मेरे बहुले Hisi यह तो आखिर क्यों सिर्फ इस तरह की बाते हैं उनका कहाना कि ठीक है आप समाज में इससे कहीं ना कहीं ना की चीज पोज़े जब कोई कटरता में चीज चली जाती है इसका कोई लेना देना नहीं है और दूसरी बात तो वैसे ही आप अगर सलीम जी की बात करते हूं तो वह खुश रहे स्वस्त रहे मस्त रहे व्यस्त रहे और भजन तो गा दिया ना कि मैं धर्म सनातन सबसे उत्तम डंके की चोट पे कहता हूं तो इतने सालों गाते हुए वह पर माता की भेटे तो काफी सालों से गारे वच्पन सब्द्धरम सनातन की बात जैशिर राम कभी है मेरी बात यह सिर्फ मुसल्मानों से नहीं है या किसी और से नहीं है जो हिंदू बजन गायका उनसे भी है कि भाई तुम क्यों नहीं करते खुले आम क्यूं नहीं कहते जब मेरे खाटव शाम जी को मैं मानता हूं और कि मंदिर को लेकर को दिक्कत आएगी तो मैं करने ग्यानवापे की बात में करनी मेरा हिंदुों से भी सवाल है सिर्फ मुसल्मानों से थुड़ी नहीं मैं हर किसी से सवाल कर रहा हुद कि कैसे जुड़ा जाए लाइम लाइट में उसका कोई फरक नहीं पड़ता सत्य धूमल हो सकता रुख सकता है पराजित नहीं है कोई कहता है कि वो राम नहीं है जो जिकना जिकर दश्रत पुत्र राम का जिकर है तमाम सवाल हुए महुल के आप बात करें आप महां रहे आपने देखा लार्व को कोँछ याद ही नहीं सवरग में मैं हिंदू याद था ना मुसल्मान नियात ना सफ्के जा से aquí Совे लाम के थे और राम ही थे राम ही है बस बद़ी ही मेरे आसपास सारे संत थे देश के प्रमुक संत थे और मेरी आगे की लाइन में हमारे अनपम घहर जी थे और सारे सेलिबरेटी सबसे बात्चित रहाम नमस्कार हुई मेरे पीछे एक शक्स बैठी थे मैं बताओं देखो क्या है किन लोगों को इन्वाइट जी जो वी आई प मुझे मुझे पूछा महराज की थे सरा आप कौन है यह लोग इतनी फोटो कीच रहे हैं आप अपना परीचे मैंने एक चोटा सा बजन गाया था जो रहाम को लाए है हम उनको लाएंगे और यह सब अरे-अरे आपने वह बजन गाया था तो वो खड़े हो गए एक फोटो कि मुझे बुलाओ या ना बुलाओ साब कैसी बाते करते हैं मेरे पिता जी जब गोली चली थी यहां बानवे में यहां के एस पी थे और जब उनको दुबारा गोली चलाने के लिए कहा तो उन्होंने का मैं अपनी नोकरी चोड़ दूँआ लेकिन कार सेखों पर गोली चल लेकिन वो शक्स था जिसने राम सेखों पर गोली नहीं चलाई मुझे इसलिए इसे लोग भरे गुए थे राम शरत की बहन को थारी बंदों की बहन पुर्णिमा जी आई होती को थारी बंदों के जिक्र तो खैर राम और शरत बीस और बाई साल के लड़के कलकत्ता से आए दोनों के भोली लग गई डेड़ बोडी के लिए जो फोन किया न क्युकत्ता कि ले आएं क्या दोनों ने का राम के पास भीजे थे इनको वहीं राम के शरनों में समर्पित कर दो वो लोग जवाजनी मंत्रनाने पर भी नहीं आए वहां बोड लगे थे कुठारी बंदों क कि कहीं गहे नहीं है आपका स्वागत करता है भावनाओं को समझे धरम राजनीती के लिए धरम का उपयोग नहीं हो लेकिन धरम को बचाने के लिए राजनीती तो भखवान सीव्पिजिश्ट यह निकले कि जब जब धरम को हानी हो गी तो इसी परकार की पाटियां क्या कहना चाहंगा कोई-कः कोई-कोई-कोई-कः-कोई-कः में-जिसन कर direito हो घूर्ध सी- पना देर लंगा-वरा में जी सिंधासन तयार आयोध्या सज गई है सरका एक लाइन वो जो शुरुवात आपने कहां की थी के भगवा उसके बिना तो अगर मैं कहूं धूरा है जो राम को लाएं है हम उनको लाएंगे भारत में फिर से हम भगवा लहराएंगे भारत में फिर से हम भगवा लहराएंगे आयोध्या भी सजादी है काशी भी सजादी है गन शाम करपा कर दो उम्तुरा भी सजाएंगे बहुत दो शुक्रिया कनिया ज़नुभा वो साज़ा किया और बताया कि खाली व्याइपी नहीं वहाँ पर ऐसे आम लोग भी थे जिने इन्वाइट किया गया था जो शायद लोग जानते भी नहीं थे तमाम बातें की लेकिन एक बार फिर से दोराया कि कंट्रोवर्सी चाहे जो भी हो लेकिन जो राम नाम है वो आखिर सिद्ध हुआ और राम लला विराजमान हो गए वीडियो जनलीस सनी सिद्धू के साथ उमेश्वान न्यूजेट इन चंडिकट